हेलो दोस्तों, काउंटडाउन खत्म। अनिल शर्मा के डायरेक्शन में बनी साल की सबसे much awaited film Gadar two का ट्रेलर रिलीज हो गया है। पहले पार्ट में हैंड पंप उखाड़ने के बाद इस बार सनी पाजी हथौड़ा चलाते, पहिया घुमाते फैंस को लुभाते नजर आ रहे हैं। ट्रेलर ने फैंस के होश उड़ा दिए हैं। हर कोई बस इंतजार में है कि कब ग्यारह अगस्त की तारीख आएगी और फिल्म को बड़े पर्दे पर देख सकेंगे। gadar 2 का ट्रेलर पूरे सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है। दोस्तों, ट्रेलर को बड़े ही ग्रैंड लेवल पर लॉन्च किया गया। ढोल नगाड़ों के साथ कास्ट का स्वागत किया गया, जहां अमीषा, सनी, उत्कर्ष समेत पूरी स्टार कास्ट मौजूद थी। सनी देओल की फिल्म का धमाकेदार ट्रेलर फैंस को खूब लुभा रहा है। पहले पार्ट में सनी पाजी जहां अपनी पत्नी अमीषा पटेल को बचाने पाकिस्तान जाते हैं, वहीं इस बार वो अपने बेटे चरणजीत यानी जीते उत्कर्ष शर्मा को बचाने के लिए सरहद पार करेंगे। उत्कर्ष इस बार एक सैनिक के रूप में नजर आएंगे। गदर के पहले पार्ट में छोटे से दिखने वाले उत्कर्ष अब असल में भी बड़े हो गए हैं। इमोशंस का पूरा तड़का लगाती इस फिल्म के ट्रेलर हर किसी के दिल को छू लिया है। सनी ने फिल्म की कास्ट से ज्यादा छेड़छाड़ नहीं की है, यही फिल्म की यू एस पी साबित होती दिख रही है। फैंस इस बात से ज्यादा कनेक्टेड फील कर रहे हैं। फ्रेंड्स, ट्रेलर से पता चलता है कि फिल्म में इमोशंस के साथ साथ एक्शन पैक्ड ड्रामे का भी जबरदस्त तड़का मारा गया है। इस बार फिल्म की कहानी तारा सिंह और उनके बेटे चरणजीत के इर्द गिर्द घूमती दिखाई देगी। सनी पाजी ने फिल्म से बाप बेटे का अटूट रिश्ता दिखाने की कोशिश की है। फिल्म उन्नीस सौ सत्तर में भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान की दिखाई गई है। वहीं इस बार सनी का एक नहीं बल्कि दो दो विलेन से सामना होगा। बेटे को बचाने सनी फिर पाकिस्तान की धरती पर कदम रखेंगे। पहले पार्ट में मेयर अशरफ अली की भूमिका निभाने वाले अमरीश पुरी तो अब इस दुनिया में नहीं रहे, तो इस बार मनीष वाधवा और रोहित चौधरी फिल्म में विलेन का रोल निभा रहे हैं। दोस्तों, साल दो हज़ार एक में आई फिल्म गदर का बजट करीब अठारह करोड़ रुपए बताया गया था, जबकि gadar 2 का बजट लगभग एक सौ करोड़ बताया जा रहा है। रिपोर्ट्स की माने तो गदर इकलौती ऐसी फिल्म थी जो तीन सौ पचास स्क्रीन्स पर रिलीज हुई थी, लेकिन फिल्म के दस करोड़ टिकट बिके थे। गदर के पहले पार्ट ने रिकॉर्ड कायम किया था। वहीं gadar 2 के लीड कास्ट की फीस की बात करें तो सनी देओल ने फिल्म के लिए पाँच करोड़ चार्ज किए हैं। दोस्तों, आपको gadar 2 का ट्रेलर कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर।